Welcome student, स्वागत है आपका एक बार फिर से हमारे चैनल Ooplar guru पे। दोस्तों बहुत बड़ी खबर यहाँ पे सामने निकल के आ रही है। Magadh University से आपका एग्जामिनेशन कैलेंडर जारी कर दिया गया है और इस वीडियो में नोटिस दिखाने वाले हैं Magadh University के द्वारा अभी के अभी अभी तुरंत जारी किया गया है Magadh University द्वारा। अभी तक नहीं देखा है आप लोगों ने और नहीं देखा, अगर अगर देख भी लिया है नहीं समझ में आया, पूरा डिटेल से समझाने वाले हैं। अट्ठारह इक्कीस सेशन और उन्नीस बाईस सेशन के, चाहे आप regular B A B S C B com में है या फिर आप vocational B A B S C B com में है, आपका फर्स्ट पार्ट वन का रिजल्ट, पार्ट टू का रिजल्ट, पार्ट थ्री का रिजल्ट, एग्जाम में जो भी चीज़ें होनी है आगे सारा का सारा रिजल्ट का डेट जारी कर दिया गया है। सब स्टूडेंट्स पूछते थे कि सर किस दिन को ये, ये किस दिन होगा, ये किस दिन होगा, ये किस दिन होगा। रिजल्ट एग्जामिनेशन आपका कैलेंडर जारी कर दिया गया है कि आपका कि, किस दिन क्या होने वाला है। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए, आपको कैलेंडर दिखाने वाले हैं एग्जामिनेशन कैलेंडर, चाहे आप उन्नीस बाईस के स्टूडेंट हो, अट्ठारह इक्कीस के स्टूडेंट हो, इस कैलेंडर को ज़रा ध्यान से देखिएगा। आपका एग्जाम किस दिन होगा, आपका रिजल्ट किस दिन जारी होगा, सारा कुछ एकदम एकदम डिटेल से सब कुछ एग्जामिने Magadh University ने एग्जामिनेशन कैलेंडर फर्स्ट टाइम निकाला है और आप सभी के लिए सबसे बड़ी खबर आज ये निकल के सामने आ रही है। तो स्टूडेंट्स इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और वीडियो आगे बढ़ाएं उससे पहले आपको बता दें कि हमारे इस चैनल पे Magadh University से रिलेटेड सारे के सभी के सभी अपडेट सबसे पहले दिए जाते हैं। नहीं जुड़े हुए हैं तो जुड़ जाइए, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है उसको अभी के अभी सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर लें। आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं सबसे पहले वो नोटिस। और ये सबसे पहले आप, आप अपने सामने देख सकते हैं कि ये जो वेबसाइट है ये Magadh University का ऑफिशियल वेबसाइट है। यहीं पे आप लोग को वो, अगर आप लोग खुद भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो किस तरह से डाउनलोड करना चाहते हैं आपके सामने सब कुछ सब कुछ यहाँ पे दिखाने वाले हैं। यहाँ पे आप सबसे पहले magadhunversity dot A C dot in पे आना है आप लोगों को और यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है। नीचे आप लोग स्क्रॉल करोगे इस वेबसाइट पे आने के बाद तो इस वेबसाइट पे यहाँ पे एक न्यू नोटिस का एक टैब आपको सामने देखने के लिए मिलेगा। ये न्यू नोटिस का जो टैब है यहीं पे सारे के सारे अपडेट्स आते हैं। जैसे ही आप व्यू ऑल पे क्लिक करते हैं तो वैसे ही आप लोग को पूरा का पूरा जो कैलेंडर है ये यहाँ पे देखने के लिए जो नया यहाँ पे देख सकते हैं, नीचे आपको दिख रहा होगा एग्जामिनेशन कैलेंडर का ये अपडेट यहाँ पे देखने के लिए आपको मिल रहा होगा। चलिए और लेट ना करते हुए इसको ओपन करते हैं और समझते हैं पूरा एग्जामिनेशन कैलेंडर क्या बताता है हमें। तो एग्जामिनेशन कैलेंडर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपके रिजल्ट्स की सारी की सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगी। आप किसी भी सेशन के अठारह इक्कीस के हो या फिर उन्नीस बाईस के हो, एग्जामिनेशन कैलेंडर पे आप लोग को क्लिक करना है और ये अभी के अभी तुरंत यहाँ पे जारी किया गया है। चाहे आप एग्जाम पीजी में हो, यूजी में हो, ग्रेजुएशन में हो या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन में हो, सभी के लिए यहाँ पे आप सभी स्टूडेंट्स इसको डाउनलोड कर पाएंगे। यहाँ पे आपको अगर यूजी में तो यूजी पे क्लिक करना है, पीजी में तो पीजी पे क्लिक करना है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यूजी का आपका एग्जामिनेशन कैलेंडर आप लोग के सामने Magadh University द्वारा अभी के अभी जारी किया गया है। और यहाँ पे इसको समझ लेते हैं। सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये सबसे पहले तीन इयर्स का डिग्री यहाँ पे ग्रेजुएशन का कोर्स आपको दिख रहा है और नीचे जो है वोकेशनल का कोर्स दिख रहा है। अगर आपके पास वोकेशनल नहीं है, आपके पास डिग्री कोर्स है B A B S C B com का तीन साल का कोर्स, तो आप लोग ऊपर देखना है वरना आप लोग को नीचे देखना है। आप लोग यहाँ पे और बीस तेईस के स्टूडेंट्स भी इस चीज़ को ध्यान से देखिए। बीस तेईस के स्टूडेंट्स का भी यहाँ पे पूरा पार्ट वन का यहाँ पे डेट लिखा हुआ है, एग्जामिनेशन कब होगा, रिजल्ट कब आएगा, सब कुछ यहाँ पे आप लोगों को देखने के लिए मिलेगा। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे ज़रूर देखिए इस वीडियो को कंप्लीट, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उन सभी स्टूडेंट्स के लिए। फर्स्ट बात कर लेते हैं हम अठारह इक्कीस के स्टूडेंट के लिए। आप लोग देख सकते हैं तीनों चीज़, तीनों सेशन के स्टूडेंट्स के बारे में लिखा हुआ है और समझा देते हैं आप सभी स्टूडेंट्स को। देखिए बात कर लेते हैं सबसे पहले अठारह इक्कीस के स्टूडेंट्स का। अठारह इक्कीस के स्टूडेंट का यहाँ पे पार्ट वन का एग्ज़ाम जो है वो हो चुका है और एग्ज़ामिनेशन जो हुआ था वो मई 2019 में ही यहाँ पे हो गया था और रिज़ल्ट भी पब्लिश हो चुका है। ये बात, ये फर्स्ट लाइन ख़त्म। और रिज़ल्ट यहाँ पे उसके बाद अठारह इक्कीस के पार्ट टू के रिजल्ट्स की बात करें, पार्ट टू का एग्ज़ाम यहाँ पे हो चुका है और एग्ज़ाम भी कंप्लीटेड हो गया। रिजल्ट का डेट जो है अभी आया नहीं है। पार्ट थ्री का एग्ज़ाम कब होगा वो यहाँ पे लिखा हुआ है, सामने देख सकते हैं। अप्रैल में आप लोग का पार्ट थ्री का एग्ज़ाम लिया जाएगा। यहाँ पे बात हो रही है अठारह इक्कीस के स्टूडेंट्स की। अठारह इक्कीस का पार्ट थ्री का एग्ज़ाम अप्रैल में लिया जाएगा, देख सकते हैं आप लोग। और यहाँ पे आप लोग का जो स्टूडेंट्स एक चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान सकते हैं, रिजल्ट आपका पब्लिश कब किया जाएगा ये भी देख सकते हैं यहाँ पे जुलाई में। स्टूडेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं रिजल्ट आपका यहाँ पे जुलाई 2022 में आएगा। बात कर लेते हैं यहाँ पे और सभी के ऊपर फिर से डिटेल से अभी बात करने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आप तीनों सेशन के अगर हैं तो अठारह इक्कीस के हैं, उन्नीस बाईस के हैं और बीस तेईस के हैं। और यहाँ पे नेक्स्ट बात कर लेते हैं उन्नीस बाईस सेशन के बारे में। उन्नीस बाईस का यहाँ पे आपका जो एग्जामिनेशन जून में होने वाला था वो यहाँ पे एग्ज़ाम पार्ट वन का एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुका है। स्टूडेंट्स आप लोग का जो रिजल्ट है वो यहाँ पे एक आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। तो यहाँ पे स्टूडेंट्स देख सकते हैं आप लोग कि जुलाई में आप लोग का यहाँ पे जुलाई 2022 में यहाँ पे आप लोग का प्रपोज डेट ऑफ एग्जामिनेशन है। पार्ट थ्री की बात करें तो पार्ट थ्री में जो एक्सपेक्टेड डेट है एग्जामिनेशन का वो यहाँ पे जून है और आपका जो प्रपोज डेट है वो जो यहाँ पे अक्टूबर बताया जा रहा है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। और बात यहाँ पे करें बीस तेईस के स्टूडेंट्स की तो पार्ट वन के बीस तेईस के स्टूडेंट्स का यहाँ पे सेशन, यहाँ ये सेशन वाला सेक्शन आप लोग यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं। इसमें examinations due date of examination जो है आप लोगों के वो जून 2021 है, लेकिन आप लोग का जो प्रपोज डेट है वो मई 2022। यहाँ पे आपका फर्स्ट ईयर पार्ट वन का एग्जाम जो है वो मई 2022 का टाइम आप लोग को दिया गया है। अब आप लोग के पास एग्जैक्ट टाइम है। आप लोग पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते थे कि सर हमारा एग्जाम कब होगा और इसका डेट क्या, क्या आएगा, कब आएगा, लेकिन आप लोग अपने सामने आप खुद से देख सकते हैं कि कब, कब किस चीज़ का आप लोग का एग्ज़ाम होने वाला है, डेट्स क्या हैं। पहले आप लोग का यहाँ पे पार्ट टू का एग्ज़ाम यहाँ पे मई 2022 का होना था, लेकिन प्रपोज्ड अब आगे डिले के कारण आप लोग का एग्ज़ाम पार्ट टू का अक्टूबर 2022, पार्ट थ्री का एग्ज़ाम बीस तेईस का यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पहले एक्सपेक्टेड था अप्रैल 2023 और अब लेकिन यहाँ पे अप्रैल आप लोग का 2000 आप लोग का तेईस अप्रैल, यानी कि पार्ट थ्री का एग्ज़ाम जो है तय समय पर आप लोग का होने वाला है। एक चीज़ जिससे आप लोग समझ सकते हैं कि आने वाले समय में ये जो लास्ट वाला आप लोग का लिखा हुआ है अप्रैल एक्सपेक्टेड डेट है, और यहाँ पे जो होने वाला तारीख है वो भी एकदम तय है। तो इसका मतलब आने वाले टाइम में आप लोग का जो तीन साल का ग्रेजुएशन है वो एकदम समय पे होने वाला है, खासकर हम बात करें तो बीस तेईस के स्टूडेंट्स के लिए। तो ये बहुत ही अच्छी खबर है बीस तेईस के स्टूडेंट्स के लिए। बाकी स्टूडेंट्स के लिए भी यहाँ पे रिजल्ट और एग्जामिनेशन का डेट जो है वो फिक्स कर दिया गया है। तो आप लोग इसको अगर डाउनलोड करना चाहते हैं इसको पीडीएफ के तौर पर, तो इस, ये हमारे आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगा, वरना आपको वेबसाइट के तौर वेबसाइट पर किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं वो आप लोग आप लोग को दिखा दिया गया कि वेबसाइट पर आप लोग किस तरह से डाउनलोड कर सकते हैं, वरना आपको टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा और WhatsApp ग्रुप पर भी मिल जाएगा, जिसका कि लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोनों को आप लोग जाइए, जो दोनों को ज्वाइन करिए। देखिए बहुत कम चांसेस है कि WhatsApp ग्रुप में आपको जगह खाली मिलेगा, टेलीग्राम आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको नीचे वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने के लिए मिलेगा। और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट नोटिस, एक चीज़ सभी स्टूडेंट ध्यान से समझ लीजिए कि अभी आप देखिए, आज ही हमारे इस चैनल पे एक और वीडियो आई थी जिसमें कि बताया गया था कि आपके कुलपति जो हैं Magadh University के, वो वापस अपने अब चेंबर में, अपने ऑफिस में वापस आ चुके हैं। अब अब होने ये वाला है कि मैट्रिक के एग्जाम्स खत्म हो गए हैं। अभी तक अगर आप लोगों को पता हो तो मगध विश्वविद्यालय के सभी कॉलेजेस में मैट्रिक के एग्जाम्स कंडक्ट कराए जा रहे थे। अब एग्जाम्स मैट्रिक के ख़त्म हो गए, इंटर के भी बिहार में एग्जाम्स खत्म हो गए। अब जो भी आपके कॉलेजेस में काम होगा वो आपके कॉलेज के स्टूडेंट्स का होगा। अब एग्जाम्स होंगे, अब एडमिशन्स होंगे, अब रिजल्ट जारी किया जाएगा, अब और कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ सिर्फ और सिर्फ कॉलेज का ही काम होने वाला है। फर्स्ट चीज़ बहुत दिनों के बाद जारी किया गया एग्जामिनेशन कैलेंडर, जो कि आपके अठारह इक्कीस उन्नीस बाईस बीस तेईस के स्टूडेंट्स के लिए किया गया है। और अब लगातार नोटिस पे नोटिस आएगा आपके कॉलेजेस से। ऐसे में जो स्टूडेंट्स, देखिए हमें भी पता है कि बहुत सारे Magadh University के स्टूडेंट्स हैं जो कि कॉलेज नहीं जाते हैं। ऐसे में आपको पता होना ज़रूरी है कि आपके कॉलेज में, आपके सब्जेक्ट में आपके क्लासमेट्स क्या कर रहे हैं। तो ऐसे में फैसिलिटीज़ अवेलेबल कराई हुई है हमारे पास। आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को, WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, खासकर टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए जो कि वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, ताकि सभी चीज़ों से अपडेटेड रहें और चैनल से भी जुड़े रहें। सब्सक्राइब कर लें चैनल को ताकि कोई भी अपडेट मिस ना हो। कुछ भी चल रहा हो आपके कॉलेज में, आपके यूनिवर्सिटी में कुछ जारी किया गया तो सबसे पहले आपको अपडेट मिलता रहे। नीचे आते हैं वोकेशनल कोर्स भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। बहुत सारे स्टूडेंट्स वोकेशनल कोर्स को यहाँ पर समझ सकते हैं कि जो प्रपोज डेट था, प्रपोज जो डेट है वो ये है और जो एक्सपेक्टेड डेट है वो ये है। जो यहाँ पे सभी स्टूडेंट्स के यहाँ पे अठारह इक्कीस का ये पूरा सेशन है, ये पूरा सेक्शन, ये उन्नीस बाईस का पूरा सेक्शन है, ये बीस तेईस का पूरा सेक्शन है, और यहाँ पे नीचे जो है वो सबसे नीचे एलएलबी है। यहाँ पे एलएलबी पाँच साल का जो कोर्स है, तीन साल और पाँच साल का कोर्स, ये एक्सपेक्टेड डेट और यहाँ पे आप लोग का जो प्रपोज डेट है, यानी एक्सपेक्टेड डेट जो डेट पहले से बताया गया था और प्रपोज डेट मतलब होता है कि जो डेट में वो चीज़ हुआ। तो आप लोग यहाँ पे समझ गए। और सबसे इंपॉर्टेंट टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि अब लगातार आपके मैट्रिक के एग्जाम्स भी खत्म हो गए बिहार में। अब आपके कॉलेज से सिर्फ और सिर्फ नोटिस की भरमार लगने वाली है कि अब आपका एग्ज़ाम होने वाला है, अब एग्ज़ाम फॉर्म जारी होने वाला है, अब रजिस्ट्रेशन होने वाला है, यही सब चीज़ें आने वाली है। तो सभी के सभी नोटिसेस पे हमारा ध्यान एकदम अच्छे तरीके से गया हुआ है। तो सारे सभी के सभी यहाँ पे अपडेट्स आने वाले हैं हमारे चैनल पे, हमारे टेलीग्राम पे। तो सभी से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी आप लोग ज़रूर जुड़ जाएं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दे। कोई क्वेश्चन है जो कि पूछना चाहते हैं तो ज़रूर पूछे इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में। और वीडियो लाइव देख रहे हैं तो लाइव चैट में भी आप लोग पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट जारी करता है Magadh University. और अपडेट से जुड़े रहने के लिए चैनल से भी जुड़ जाएँ, सब्सक्राइब कर लें हमारे इस चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ, जैसे कोई भी अपडेट जारी होता है Magadh University द्वारा उसके साथ। तब तक के लिए नमस्कार।